नमस्कार साथियों, आज की क्लास बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। इस क्लास में आपको dice के दो टाइप के क्वेश्चन दो ही क्वेश्चनों में पूर्ण करा देंगे और आपको अच्छी तरीके से भी समझा देंगे। जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो हमारा पहला सवाल है, पाँच के विपरीत सतह पर कौन सा अंक होगा? आइए इस सवाल को समझते हैं। देखिए, सबसे पहले इसमें ये समझना होगा कि ये हमारा पासा कौन सा है साथियों, कौन सा पासा है ये हमको समझना पड़ेगा। देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा छः और चार दिखाई दे रहा होगा। अगर हम छः और हम चार को जोड़ें तो हमारा ये कितना हो रहा है, दस। अगर यहाँ पे हम छः और दो को जोड़ें तो हमारा ये कितना हो रहा है, छः और दो को जोड़ें तो ये आठ हो रहा है। अगर हम दो और चार को जोड़ें, चार और दो को जोड़ें तो ये हमारा हो रहा है साथियों छः। लेकिन आपको बता दें, ये जब हमारा यहाँ पे दस आठ छः प्राप्त हो रहा है लेकिन सात प्राप्त नहीं हो रहा है। जब हमें इनका योग सात प्राप्त ना हो तो समझ लेना ये हमारा मानक पासा है। तो मानक पासा लगाने की एक ट्रिक होती है कि जब भी किसी का मान पूछा जाए, जैसे पाँच का पूछा, पाँच के विपरीत का मान, तो यहाँ पे लिख लेते हैं पाँच, सात लिख देते हैं। क्या करते हैं, सात में से घटा देते हैं, जितने का पूछ, पूछा जाता है उसमें घटा देते हैं। तो यहाँ पे पाँच का पूछा तो सात में से पाँच को घटा दें, कितना आ जाएगा, दो। तो हमारा आंसर आ जाएगा दो। अब हमने ये मानक पासा का एक सवाल लगा लिया। इसी तरीके से हम एक साधारण पासे का भी सवाल लगाएंगे। सवाल दिया हुआ है एक के विपरीत सतह पर कौन सा अंक होगा। तो यहाँ पे देखते हैं किस, किसी सतह का योग सात हो रहा होगा। जो साधारण पासा होता है उसमें किसी ना किसी सतह का योग सात होता होगा। जैसे हम छः और एक को जोड़ें सात हो गया। इसी तरीके से हमारा ये सात प्राप्त हो रहा है तो समझ लीजिए हमारा ये पासा जो है वो साधारण पासा है। तो हमसे एक के विपरीत पूछा है, एक के विपरीत जब पूछा है तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम गिनती लिख लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। साथियों एक के विपरीत पाँच नहीं हो सकता तो हम पाँच को काट देंगे। इसी प्रकार से एक के विपरीत छः नहीं हो सकता तो इसको भी काट देंगे। अब यहाँ पे देखिए एक के हमें विपरीत देखना है, एक के विपरीत दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, कोई सा भी हो सकता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा, दो या तीन या चार। Thank you. अगले टाइप को अगली वीडियो में आपको समझाएंगे।